हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभय कुमार एक बार फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नए टॉपिक को लेके। जिन्होंने भी मेरा पुराना वीडियो देखा और मुझे सब्सक्राइब करने के लिए आपको thank you. जो भी कमेंट आया, बहुत सारे कमेंट आए कि सर इस टॉपिक पे वीडियो बनाइए, इस टॉपिक पे वीडियो बनाइए, ठीक है। तो इस बार का जो टॉपिक था वो बहुत ही कॉमन है, तो जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें एंड कमेंट करें, ताकि किस टॉपिक पे मैं आपके साथ वीडियो बना के लाऊं। मैं एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आपके साथ आज शेयर करना चाहता हूं कि मैं रात में आप लोगों को ऑनलाइन क्लासेज लेता हूं, तो जिन्हें भी लगता है कि एचएससी से रिलेटेड उनको थोड़ा नॉलेज की ज़रूरत है या कोई क्लास लेना है या एडमिशन लेना है, तो प्लीज़ नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर आपको मैं दे दूंगा, आप मुझे उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you. चलिए मैं अपने टॉपिक पे आता हूँ। इस बार का जो टॉपिक है वो हमारा है वेल्डिंग, WELDING SAFETY, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है जो हर जगह आपको कंस्ट्रक्शन हो, इंडस्ट्री हो, हर एक जगह आपको इम्प्लीमेंट होता है। वेल्डिंग का काम हर एक जगह होता है, चाहे कंस्ट्रक्शन हो, मैन्युफैक्चरिंग हो या कहीं भी हो, आपको वेल्डिंग का काम हर जगह करना ही करना है। तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे कि वेल्डिंग के में क्या खतरे होते हैं और उसे हम कैसे precaution लेते हैं। तो जब भी कोई टॉपिक आता है, जब भी हम बात करते हैं कि किसी टॉप किसी वर्क में क्या खतरे हैं, तो उसमें हमें सबसे मोस्ट जो खतरा होता है उसे हमको ध्यान में रखना होता है। तो वेल्डिंग जो एक्टिविटी है, जब भी हम किसी से पूछते हैं कि वेल्डिंग में क्या खतरे हैं, तो वो लोग बोलते हैं सर लाइटिंग लग जाता है, सर धुआं लगता है, ठीक है। तो ये क्या है, ये सबसे कॉमन सी चीज़ें हैं जो होता है। हमें इस बातों को ध्यान रखना है कि जब भी हैजार्ड की बातें आएँ, जब भी हैजार्ड के बारे में बातें आएँ, तो हमें हायरार्की के अनुसार जाना है। जो सबसे मोस्ट डेंजरस है सबसे पहले उसको बोलना है, उसके बाद नीचे जो आता है धीरे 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 जिससे कि नुकसान कम होने का संभावना हो, वो हम खतरा सबसे नीचे बोलते हैं। सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा खतरनाक चीज़ है उसको बोलते हैं। तो वेल्डिंग में सबसे ज़्यादा क्या है, तो सबसे पहले है इलेक्ट्रिकल शॉक। इलेक्ट्रिकल शॉक इसमें क्या है, इलेक्ट्रिकल शॉक में सबसे ज़्यादा वेल्डिंग में खतरे इलेक्ट्रिकल शॉक हैं। इलेक्ट्रिकल शॉक से क्या होगा कि आदमी का मरने का चांस ज़्यादा होता है, उसमें आपको बचाने का चांस बहुत कम होता है। तो सबसे बड़ा खतरा हमारे लिए वेल्डिंग का है तो इलेक्ट्रिकल शॉक। इलेक्ट्रिकल शॉक होता है सबसे ज़्यादा खतरा। उसके बाद आता है फायर।
ठीक है। उसके बाद आता है फायर, क्योंकि फायर होने के बाद अमाउंट ऑफ फायर कितना है पता ही नहीं चलेगा। वो डिपेंड करता है कि कैसा मटेरियल है, कंबस्टेबल लिक्विड है, कंबस्टेबल मटेरियल है, फ्लेमेबल गैस है, कैसा है, उसके अकॉर्डिंग फायर वहां पे होता है और फायर पे कितना नुकसान होगा ये पता नहीं चलेगा। ओके, तो ये दोनों मैंने आपको बताया। उसके बाद आपको आता है बर्न। बर्न, ठीक है, जब कभी वेल्डिंग करते हैं तो जल जाता है, छींटे पड़ते हैं तो जल जाता है। उसके बाद आपको आता है लाइटिंग।
હેલો સાહેબ તમે પેલું બિલ મોકલ્યું એના પ્રમાણે થોડું આલો ને કેટલા
उसके बाद आता है लाइटिंग। लाइटिंग जब आता है तो आंखों में एक क्या फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में जब हम जब हम वेल्डिंग करते हैं तो वो लाइटिंग स्पार्क आता है और आंखों के रेटिना पे पड़ता है, जिसके वजह से लाइटिंग होने का चांस ज़्यादा लगता है।
કેશ આપું કે ઇન્વોઇસ એને એમાં ચેન્જિંગ આવ્યું હતું બિલમાં.
और लाइटिंग होने पे क्या होता है, आदमी के आंखों में आई जो होता है उसमें जलन होता है, बहुत तेज जलन होता है, आंखों से पानी आता है, जलन होता है, आंखों से पानी आता है, जिससे की वजह से आदमी को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होता है।
હા રેટ ખાલી ચેન્જ સાહેબ એટલે તમે મોકલી હા તો હું એમ કહીશ હો સાહેબ મોકલો હું આપી દઉં હો ગાડીમાં. હા ઓકે. તમે મોકલો હું એમ ગાડીમાં હો.
उसके बाद आपका आता है जो हम इनहेल, जो उसका फ्यूम आता है वो इनहेल करते हैं, जो धुआं आता है उसको क्या करते हैं, इनहेल करते हैं। तो उससे क्या हमको ऑक्यूपेशनल, ऑक्यूपेशनल डिजीज जो होता है वो होने का चांस ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि अब लंबे समय तक अगर वेल्डिंग कर रहे हैं तो धुआं आपको कंटिन्यूअस इनहेल करते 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 लंग्स का प्रॉब्लम होने का चांस बढ़ जाता है। ठीक है, ऑक्यूपेशनल डिजीज उसमें आ जाते हैं। उसके बाद आपका क्या होता है कि मटेरियल, जो हम मटेरियल, मटेरियल जो है वो हमारा डैमेज होने का चांसेज होते हैं। मान लीजिए हम कोई वेल्डिंग कर रहे हैं तो हम मैक्सिमम लोगों का हैबिचुअल क्या होता है कि वो ड्रैगिंग करते हैं, वायर जो होता है उसको खींचते हैं, खींचने से कहीं शार्प एज होता है तो कटता है, तो मटेरियल डैमेज होता है। ठीक है, तो ये वेल्डिंग के कुछ कॉमन हैजार्ड हैं, वेल्डिंग के कुछ कॉमन हैजार्ड हैं जो कि हम देखते हैं। वेल्डिंग के कुछ कॉमन हैजार्ड हैं जो हम देखते हैं। अब इसको हम कैसे रोकेंगे, सबसे बात इसके बाद हमें इसमें आता है Precaution. Precaution क्या लेना है, तो सबसे पहले हमें ट्रेंड, ट्रेंड पर्सनल का यूज करना है। ट्रेंड पर्सनल जो होगा, जो क्वालिफाइड एंड ट्रेंड पर्सनल होगा, जो उसके लिए होगा, उसको यूज करना है। हमेशा उनको ट्रेनिंग देना है, हमेशा उनको ट्रेनिंग देना है। प्रॉपर इंस्पेक्शन होना चाहिए। मैं यहाँ पे बोर्ड को क्लीन कर देता हूं, ठीक है।
इंस्पेक्शन हमेशा होना चाहिए down on the daily basis, on the daily basis उनका इंस्पेक्शन होना चाहिए। जितने भी इक्विपमेंट्स हैं, वायर हैं, सारे चीज़ों का इंस्पेक्शन होना चाहिए ताकि उनको पता हो सके। Reporting, reporting of hazard near miss, किसी भी तरह का मटेरियल डैमेज, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर हम रिपोर्टिंग नहीं करेंगे तो वो प्रॉब्लम हो सकता है।
इधर आ तो।
ओके, रिपोर्टिंग हो गया। उसके बाद unsafe act and unsafe condition, इसका रिपोर्टिंग होना जरूरी है। ये जब सारे रिपोर्टिंग हो पाएंगे तो हम मैक्सिमम जो हैजार्ड है उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं।
वो गाड़ी बाहर खड़ा ना ड्राइवर, बाहर गाड़ी गाड़ी खड़ा अपना ड्राइवर को बुला लो,
दोस्तों, मेरे द्वारा जानकारी अगर आपको पसंद, दिया गया जानकारी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड कमेंट करें।
गेट के सामने खड़ा है बाहर, ड्राइवर को बुला।
और जिनको भी अगर क्लास लेने हैं ऑनलाइन तो मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर अपना लिख देता हूं, प्लीज़ आप मुझे कांटेक्ट करें ऑनलाइन क्लास में क्लास लेने के लिए। Thank you very much.